Hello friends, competition community में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश में मिट्टियां या फिर मध्य प्रदेश में मृदा के बारे में। जब भी हम मृदा की बात करते हैं तो आपको पता होगा कि कृषि जो है वो मुख्यतः मृदा में या मिट्टी में ही की जाती है। मध्य प्रदेश की मृदा की बात करें तो मृदा जो है वो चट्टानों के अपक्षय व अपरदन से निर्मित धरातल की ऊपरी असंगठित परत है। इसके साथ में यह भूपर्पटी की सबसे ऊपरी परत है। यह भूपर्पटी की सबसे ऊपरी परत है जो कि पौधों को उगनो, उगने और बढ़ने में मदद करती है। यह जो परत है, इस परत से ही जीवाश्म और खनिज पौधों को प्राप्त होते हैं। मृदा लेटिन भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है पृथ्वी की ऊपरी सब सतह, और मृदा का अध्ययन पेडोलॉजी कहलाता है। देखिए, बहुत कंफ्यूजन हो गया होगा इन चीज़ों को सुन के, तो हम थोड़ा सा इसको क्लियर करते हैं। सबसे पहले मान लीजिए आपने ये एक केक कट करके निकाला या एक ये हिस्सा कट करके निकाला। अब ये जो हिस्सा है ना, ये मृदा का हिस्सा है, तो ये मृदा का हिस्सा है और इसकी सबसे जो ऊपरी परत है, इसकी जो सबसे ऊपरी परत है, यह जो परत है, इस परत को ही मृदा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मृदा कहा जाता है। कैसे समझना है आपको? पृथ्वी की सबसे ऊपरी वह परत जो कि असंगठित है, मतलब आ, मिली हुई नहीं है, जुड़ी नहीं हुई है, बल्कि बिखरी हुई है, वह मृदा कहलाती है। यह जो परत है, यह जो इसे इंग्लिश में कहा जाता है, मृदा को इंग्लिश में कहा जाता है सॉइल, और सॉइल जो है यह लैटिन भाषा के शब्द सोलम से बना हुआ है और सोलम का अर्थ होता था पृथ्वी की ऊपरी सतह। तो इस हिसाब से मृदा का अर्थ हुआ पृथ्वी की सबसे ऊपरी सतह जो कि असंगठित है और साथ ही साथ में यह पौधों को बढ़ने के लिए जीवाश्म और खनिज प्रदान करती है। कभी अगर आपने वृक्षारोपण किया हो या पौधा लगाया हो तो आपको पता होगा कि गड्ढा जो है वो बहुत ज़्यादा नहीं खोदा जाता, बल्कि चार से पाँच इंच का गड्ढा सफिशिएंट होता है एक पौधे को लगाने के लिए। इसके साथ ही साथ में जब हम बात करते हैं कि मृदा मध्य प्रदेश में कितने प्रकार की पाई जाती है, तो मध्य प्रदेश में मुख्यतः पांच प्रकार की मृदा पाई जाती है। अब ये पांच प्रकार कौन-कौन से हैं? देखिए, भारत में जब मृदा की बात करते हैं तो इसका आंकड़ा विभिन्न हो जाता है, अलग हो जाता है मध्य प्रदेश के आंकड़े के मुकाबले। मध्य प्रदेश में पांच प्रकार की मृदा पाई जाती है, जो मृदा का विभाजन मध्य प्रदेश में लाल पीली मिट्टी, काली मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी, लाल पीली मिट्टी, मिश्रित मिट्टी और कछारी मिट्टी पाई जाती है। अब इन मृदाओं के बारे में हम देखते हैं कि इनमें क्या-क्या विभिन्न है। जैसे ही हम बात करते हैं काली मिट्टी की, तो काली मिट्टी जो है यह मध्य प्रदेश में सर्वाधिक पाई जाती है और इस मिट्टी का निर्माण ज्वालामुखी से निकले लावे के जमा होने से होता है।
बात करें जलोढ़ मिट्टी की, तो जलोढ़ जो मिट्टी है, इस मिट्टी का अर्थ ये है कि नदियों के द्वारा बहा कर लाई गई मिट्टी जलोढ़ मिट्टी कहलाती है और ये मध्य प्रदेश में काफ़ी कम क्षेत्र में है। लाल पीली मिट्टी, लाल पीली मिट्टी का निर्माण मुख्यतः पर्वत चट्टानों के टूटने फूटने से होता है। मिश्रित मिट्टी और अंत में आती कछारी मिट्टी। कछारी मिट्टी अर्थ ये होता है जो कछार होते हैं ना, उनके किनारों पे एक प्रकार की मिश्रित मिट्टी पाई जाती है जिसमें बहुत ही ज़्यादा उत्पादन क्षमता होती है, उसे ही कछारी मिट्टी कहा जाता है। काली मिट्टी को तीन भागों में बांटा गया है। पहला है गहरी काली मिट्टी, दूसरा है साधारण काली मिट्टी और तीसरा है छिछली काली मिट्टी। गहरी काली मिट्टी, साधारण काली मिट्टी और छिछली काली मिट्टी। सबसे पहले हम देखेंगे काली मिट्टी को ही। देखिए ये है मध्य प्रदेश और मध्य प्रदेश में आप देख सकते हैं कि मिट्टियों को कितने भागों में बांटा गया, कौन-कौन से क्षेत्र में कौन-कौन सी मिट्टियां हमें दिखाई पड़ती हैं। सबसे पहले देखिए, सबसे पहले मध्य प्रदेश का जो ऊपरी क्षेत्र है, मतलब ये वाला जो क्षेत्र है जो कि भिंड मुरैना वाला क्षेत्र है, वहां पर जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। किस नदी के अपरदन के कारण कौन सी नदी यहाँ से बहती है, तो चंबल नदी व चंबल की सहायक नदियों के द्वारा जो मिट्टी बहा कर लाई जाती है उसे ही जलोढ़ मिट्टी कहा जाता है इस क्षेत्र में। बात करें इस पूरे भाग की, तो यहाँ पूरे भाग में काली मिट्टी पाई जाती है, जिसमें से आधे हिस्से में साधारण, दूसरे में गहरी और तीसरे में छिछली काली मिट्टी। छिछली काली मिट्टी जो है वो सतपुड़ा वाले क्षेत्र में पाई जाती है, क्योंकि ये जो है ये बैतूल और उसके ऊपर जस्ट होशंगाबाद जिला लगता है, तो ये सतपुड़ा वाला क्षेत्र हो गया। फिर ला, फिर लास्ट में हम देखते हैं कि लाल पीली मिट्टी जो है ये इस तरफ में बघेलखंड वाले क्षेत्र में पाई जाती है। बुंदेलखंड में मिश्रित मिट्टी पाई जाती है। पहला चलते हैं काली मिट्टी की तरफ में। जब हम का, काली मिट्टी की जब हम बात करते हैं, देखिए काली मिट्टी की बात करते हैं, इसकी स्थिति, यह मिट्टी प्रदेश में कहाँ पर पाई जाती है, तो हम मैप में देख चुके हैं कि यह मिट्टी प्रदेश में सर्वाधिक पाई जाती है, जो कि मालवा के पठार के आसपास में स्थित है। तो यह प्रदेश में सर्वाधिक पाई जाने वाली मिट्टी है, बिल्कुल सही बात है। इसका निर्माण दक्कन ट्रैप व बेसाल्ट चट्टानों के टूटने फूटने से व ज्वालामुखी से निकले लावे के जमने से होता है, बिल्कुल सही बात है। ये देखिए एग्जाम्पल हम आपको ऐसा देते हैं कि मान लीजिए ये एक ज्वालामुखी है, ठीक। अब इस ज्वालामुखी से यहाँ से बहुत टाइम से लावा निकल रहा है। अब लावा जब इससे बाहर निकलेगा तो लावा ऐसा तो नहीं कि एक ही बार में पूरा लावा निकल जाएगा, तो एक बार लावा निकला और यहाँ पे जम गया, अब जब एक बार लावा निकला और यहाँ पे जम गया तो दूसरी बार में जब लावा दोबारा निकलेगा तो फिर वो इस साइड भी आएगा और इस साइड भी आएगा और फिर जमेगा, और एक साथ तो निकलेगा नहीं, मतलब बहुत सालों के बीच में निकलेगा, करोड़ों सालों के बीच में निकलेगा, 10-20 साल के बीच में निकलेगा। तो पहला जो लावा जो निकला था और जब वो जमा और उसके बाद उसके ठंडा होने के बाद उसी के ऊपर से एक और बार लावा आया और जम गया, तो परत के रूप में ये लावा बार बार जमता गया और इसी को हम आगे चलकर बोलते हैं कि काली मिट्टी का क्षेत्र है। तो लावा के जमने से और साथ ही साथ में बेसाल्ट और दक्कन ट्रैप की चट्टानों के टूटने फूटने से काली मिट्टी का निर्माण हुआ है। इस मिट्टी को चेरनोजम भी कहा जाता है और यह मिट्टी जो है यह सर्वाधिक उपयुक्त है कपास के उत्पादन के लिए। प्राकृतिक, प्रकृति किस प्रकार की है? यह मिट्टी जो है यह क्षारीय प्रकृति की है। और क्षारीय और अम्लीय क्या होता है आपने पढ़ा ही होगा। देखिए क्या होता है, एक पीएच लेवल होता है जो कि होता है 7.0। अब इसके जो नीचे का, जितने भी इसके नीचे के पीएच लेवल वाली चीज़ें होती हैं वो सारी अम्लीय हो जाती है और जितने भी पीएच लेवल इसके ऊपर वाली चीज़ें होती हैं वो हो जाती हैं क्षारीय। तो क्षारीय मिट्टी है काली मिट्टी। यह मिट्टी प्रदेश के लगभग 70% के आसपास के क्षेत्र में रहती है। इसका मतलब सीधा-सीधा ये होगा कि प्रदेश में यदि इतना बड़ा प्रदेश है तो इसके लगभग 71 एरिया पे जो है, 71% एरिया पर जो है यह काली मिट्टी निवास करती है। एग्जैक्ट आंकड़ा बताना थोड़ा मुश्किल है, लगभग 71 एरिया तो रहेगा ही प्रतिशत में। फिर बात करते हैं अगली मिट्टी की। देखिए ये है काली मिट्टी। अब काली मिट्टी आपको दिखाई दे रही है, इसमें बहुत सारी दरारें दिख रही हैं। अब ये दरारें क्यों पड़ जाती हैं? देखिए ये मिट्टी ऐसी मिट्टी है जो कि अपने अंदर जल धारण करने की क्षमता सर्वाधिक रखती है, मतलब बहुत ज़्यादा जल धारण करके रखती है। और जो ये मिट्टी ऊपर से आपको सूखी सूखी दिख रही है, परंतु ये अंदर पे इसमें बहुत ज़्यादा जल भरा होता है और इस कारण से ये ऊपर से छिटक जाती है। अंदर गीली होने के कारण और ऊपर सूखी होने के कारण ये जो है ऊपर के भाग से छिटक जाती है और ये काली मिट्टी आपको देखने को मिलती है। अब काली मिट्टी को ही तीन भागों में बांटा गया। हमने देखा है गहरी काली मिट्टी, दूसरी है साधारण काली मिट्टी और तीसरी जो है हमारी वो छिछली काली मिट्टी। पहले देखते हैं गहरी काली मिट्टी। यह मिट्टी नर्मदा, सोन घाटी और मालवा के पठार और सतपुड़ा के पश्चिमी भाग में पाई जाती है। इसका विस्तार काली मिट्टी के कुल क्षेत्रों के लगभग 3.5% पर फैला हुआ है। साधारण काली मिट्टी की बात करें, यह मिट्टी प्रमुख रूप से मालवा के पठार, मतलब मालवा के पठार में जो 18 जिले आते हैं ना, पूरे के पूरे 18 जिले में कौन सी मिट्टी पाई जाएगी? साधारण काली मिट्टी पाई जाएगी और ये संपूर्ण भाग में फैली हुई है। यह काली मिट्टी के कुल क्षेत्र का लगभग 37% है। 37% ये है, 3% ये है, तो बचा जितना भी, मतलब ये 40% बता 60% जो है वो कचारी मिट्टी हो जाएगी, सॉरी छिछली काली मिट्टी हो जाएगी।
इस मिट्टी का रंग हल्का भूरा और लाल हो जाता है। जलोढ़ मिट्टी, काली मिट्टी के बाद में देखिए छिछली काली मिट्टी जो है इसके बारे में भी थोड़ी डिटेल देख लेते हैं। छिछली काली मिट्टी जो है वो मध्य प्रदेश के सतपुड़ा वाले क्षेत्र में पाई जाती है। लगभग पूरे कुल काली मिट्टी के क्षेत्र का 60% अपने आप में रखे हुए हैं। कैसे समझेंगे? देखिए ये मध्य प्रदेश है, है ना, इस मध्य प्रदेश में कुछ इतने हिस्से में काली मिट्टी पाई जाती है। अब काली मिट्टी इतने हिस्से में पाई जाती है तो इस हिस्से के भी 60% भाग में कौन सी वाली मिट्टी पाई जाती है? तो छिछली काली मिट्टी पाई जाती है। जलोढ़ मिट्टी की बात करते हैं, मध्य प्रदेश में जलोढ़ मिट्टी। तो मध्य प्रदेश में जलोढ़ मिट्टी जो है सबसे ज़्यादा हमारे इस भाग में पाई जाती है, भिंड मुरैना वाले क्षेत्र में पाई जाती है। यह मिट्टी चंबल नदी एवं उसकी सहायक नदियों के द्वारा बहा कर लाई जाती है। इसका रीज़न क्या हो सकता है, ये मिट्टी कैसे बनती है, हम ये देखते हैं। सबसे पहले जो काली मिट्टी है ना और जो जलोढ़ मिट्टी है इसमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। काली मिट्टी लावा से बनती है, लेकिन जो जलोढ़ मिट्टी है वो नदियों के द्वारा लाई जाती है। होता क्या है देखिए, जैसे कि ये एक स्थान है और इस स्थान से नदी बह रही है। अब नदी यहाँ से निकली और यहाँ से तीव्र ढलान थी, तो नदी यहाँ से निकली और यहाँ से बहने लगी, बहने लगी, नीचे आई और यहाँ से देखिए अब यहाँ पे जो नदी जहाँ से निकल रही थी जिस एरिया से, वहाँ पे बहुत सारे मिट्टी कंकड़ पत्थर का एरिया था, पहाड़ बने हुए थे। तो उस पहाड़ के जो कमज़ोर हिस्से थे उन हिस्सों को, कमज़ोर जो मिट्टी थी उस मिट्टी को नदी अपने साथ जल के साथ बहा कर नीचे लेके आ जाती है। और जब नीचे आती है समतल मैदान की तरफ में, तो समतल मैदान में आने के बाद नदी अपने जल को यहाँ पर रखती है और जल के साथ जो भी भारी कंकड़ पत्थर जो भी होता है वो सब यहाँ छोड़कर आगे बढ़ जाती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि नदी जो है वो अपने युवा अवस्था में अपरदन करती है और वो सारी मिट्टी को अपनी वृद्ध अवस्था में लाकर समतल मैदान के स्थान पर छोड़ देती है। तो इसे ही कहा जाता है जलोढ़ मिट्टी। अब देखिए जल ओढ़ मिट्टी जो है इसके फुल फॉर्म की तरफ अगर आप जाते हैं तो जल और ओढ़, इसका मतलब है ऐसी मिट्टी जो कि जल को ओढ़े हुए है, जिसके ऊपरी हिस्से में जल स्थित है, उसे कहा जाता है जलोढ़ मिट्टी। जलोढ़ मिट्टी मुख्यतः दो प्रकार की होती है, एक होती है बांगर मिट्टी और दूसरी होती है खादर मिट्टी। बांगर और खादर जलोढ़ मिट्टी। खादर जलोढ़ मिट्टी जो होती है वो नई जलोढ़ मिट्टी होती है और अभी-अभी बनी होती है। वहीं बांगर जो जलोढ़ मिट्टी होती है वो पुरानी जलोढ़ मिट्टी होती है और नदी से कुछ दूर पर स्थित होती है। नदी अपने नए रास्ते पे जो मिट्टी बनाती है वो खादर होती है।
तो इस हिसाब से मध्य प्रदेश में जो जलोढ़ मिट्टी है वो पाई जाती है इस भिंड मुरैना वाले क्षेत्र में। देखिए ये है जलोढ़ मिट्टी। अब आप देख सकते हैं कि जो जलोढ़ मिट्टी है, ऊपर से जो नदी है वो अपनी युवावस्था में जब पत्थर कंकड़ को बहा के लाएगी तो नदी अपनी वृद्ध अवस्था में, ये नदी अपनी वृद्ध अवस्था में चल रही है, तो नदी यहाँ से बह रही है, परंतु ये नदी अपना कंकड़ पत्थर सारा एरिया यहाँ पर छोड़ते जा रही है। ये जो एरिया दिख रहा है ये नदी के द्वारा ही बनाया गया है। मिश्रित मिट्टी, अगली मिट्टी है हमारी मिश्रित मिट्टी, जो कि मध्य प्रदेश के क्षेत्र में ही पाई जाती है। इस मिट्टी की बात करें तो यह लाल पीली एवं काली मिट्टी का मिश्रित क्षेत्र है। यह मिट्टी मुख्यतः बुंदेलखंड के क्षेत्रों में पाई जाती है। इसके अंतर्गत टीकमगढ़, छतरपुर, निवाड़ी, दमोह, नरसिंहपुर जिले आते हैं। इस मिट्टी में नाइट्रोजन, फास्फोरस और कार्बनिक पदार्थों की कमी होती है, जिससे इसकी उर्वरकता क्षमता कम हो जाती है। इस मिट्टी में मोटे अनाज जैसे ज्वार, बाजरा, मक्का आदि की फसलें उगाई जाती हैं। देखिए ये क्षेत्र कौन सा है, अगर आप अच्छे से देखेंगे तो ये है बुंदेलखंड वाला क्षेत्र। तो बुंदेलखंड वाले क्षेत्र में कौन सी मिट्टी पाई जाती है? मिश्रित मिट्टी पाई जाती है। यह कौन कौन सी मिट्टी से मिलकर बनी है? लाल पीली मिट्टी और काली मिट्टी से मिक्स होकर ये मिट्टी बनती है। इसमें मोटे अनाजों का उत्पादन होता है, ज्वार, मक्का जैसे पदार्थों का। अगला है लाल पीली मिट्टी। यह मिट्टी मध्य प्रदेश के पूर्वी भागों में पाई जाती है, जिसका विस्तार मध्य प्रदेश के रीवा पन्ना के पठार तथा संपूर्ण बघेलखंड में होता है। इस मिट्टी का निर्माण मध्य प्रदेश में पाए जाने वाली विंध्यन क्रम की चट्टानें तथा ग्रेनाइट एवं नीच चट्टानों के अपरदन से हुआ है। इस मिट्टी का पीला रंग फेरिक ऑक्साइड की अधिकता के कारण होता है। इस मिट्टी में नाइट्रोजन, फास्फोरस, ह्यूमस की कमी होती है और यह मिट्टी इतनी अत्यधिक उपजाऊ नहीं होती है। वर्षा की अधिकता के कारण यह चावल की खेती के लिए जानी जाती है। इसका पीएच लेवल 5.5 से 8.5 तक होता है। अब बात कर लेते हैं जैसे काली लाल पीली मिट्टी की। तो लाल पीली जो मिट्टी है यह मध्य प्रदेश के पूर्वी भागों में पाई जाती है। पूर्वी मतलब क्लियर है ना, जिस साइड पश्चिम बंगाल है वही साइड पूर्वी भाग है। तो पूर्वी भाग मतलब सीधे सीधे देखेंगे तो बघेलखंड वाला हिस्सा है। अब बघेलखंड वाला हिस्सा है, जिले कौन कौन से लगते हैं? रीवा, सीधी, सिंगरौली, सतना, ये वाले जिले इसमें लगेंगे, जिसका विस्तार मध्य प्रदेश के रीवा पन्ना के पठार में और बघेलखंड में है। इस मिट्टी का निर्माण मध्य प्रदेश में पाए जाने वाले विंध्यन क्रम की चट्टानें एवं ग्रेनाइट व नीच चट्टानों के अपरदन से हुआ। अपरदन का मतलब क्या होता है? वही नदियों के द्वारा अपरदन होता है, इसके अलावा पवनों के द्वारा अपरदन होता है, इसके अलावा तापमान के कारण अपरदन होता है। सीधा मतलब यह है, जैसे एग्जाम्पल समझेंगे हम तो देखिए, अगर एग्जाम्पल अगर आप समझने चाहें तो ये मान लीजिए एक चट्टान है, ठीक, और इसी के बाजू में एक और चट्टान है।
अब इन दोनों चट्टानों में यहाँ से जो सूरज है, ये सूरज का दिन रात प्रकाश पड़ते जा रहा है और प्रकाश इसका बहुत ज़्यादा पड़ने के कारण ये जो चट्टाने हैं इनका थोड़ा थोड़ा सा जो हिस्सा है वो नीचे गिरने लगेगा और इनका थोड़ा थोड़ा सा हिस्सा जब नीचे गिरने लगेगा तो इसी को कहा जाता है अपरदन। अब ये चट्टाने क्या है, एक दो साल में तो उनको कुछ नहीं होगा, लेकिन जब 10 20 30 साल हो जाएंगे तो सूरज के अत्यधिक तापमान के पड़ने के कारण इन चट्टानों का कुछ हिस्सा टूटने लगेगा। इसके बाद हम देखते हैं कि हवा बहुत ज़्यादा चलती है, तो हवा के बहुत ज़्यादा चलने के कारण भी आप देखेंगे कि हवा एकदम तेज बह के आ रही है, इन चट्टानों से टकरा रही है और हवा के टकराने के कारण भी इनका कुछ हिस्सा यहाँ से टूटने लगेगा। इसके बाद वर्षा होगी और वर्षा होने के कारण जब वर्षा की बूंदें इस पे बार-बार पड़ेंगी तो ये और टूटेगा। तो हम देखते हैं कि इसका ये वाला जो इतना भाग है ये पूरा टूट जाएगा और टूट के कहाँ बिखरेगा, नीचे बिखरेगा और नीचे एक पूरा मिट्टी का स्वरूप ले लेगा, यहाँ पर एक ढेर बन जाएगा और इसे ही हम कहते हैं फिर अपरदन होना चट्टानों का। तो ग्रेनाइट एवं नीस चट्टानों का इसी प्रकार से जब अपरदन हुआ होगा तो इस मिट्टी का निर्माण हुआ होगा। इस मिट्टी में नाइट्रोजन, फास्फोरस और ह्यूमस की कमी होती है और यह मिट्टी अत्यधिक उपजाऊ नहीं होती। सीधी सी बात है, चट्टानों को काट कर या चट्टानों के अपरदन से जिस मिट्टी का निर्माण हुआ है वो अत्यधिक उपजाऊ हो भी नहीं सकती। लेकिन इस क्षेत्र में वर्षा की अधिकता होती है, इस कारण से यहाँ पर इसमें चावल की खेती की जा सकती है। ये देखिए, ये है लाल पीली मिट्टी। आप इस मिट्टी को देख सकते हैं, अलग ही समझ में आ रहा है कि ये जो मिट्टी है ये कम उपजाऊ है और इस मिट्टी का निर्माण चट्टानों से हुआ होगा। चट्टानें भी इसी कलर की होती है ना, लाल, येलो, ब्राउन से कलर की। ये है कछारी मिट्टी। कछारी मिट्टी जो है वो एक प्रकार की मिश्रित मिट्टी होती है जिसकी उर्वरक क्षमता बहुत ज़्यादा होती है। फलों को लगाने में, पेड़ लगाने में, सब्जियों को लगाने में इस मिट्टी का उपयोग किया जाता है। आपने कभी देखा होगा, अगर आपके घर में गार्डन हो या आपके घर में किसी को पेड़ लगाने का शौक हो तो आपने देखा होगा जब पेड़ों की जड़ों में जो मिट्टी लगती है वो यही कछारी मिट्टी होती है जो कि मिश्रित होती है। इसमें बहुत सारी चीज़ें मिलाई जाती हैं, जैव उर्वरक मिलाए जाते हैं। इसमें आपको घास वगैरह के कुछ तिनके भी दिखाई देंगे। डिटेल देखते हैं कछारी मिट्टी की। यह मिट्टी नदियों के द्वारा अपने अपवाह क्षेत्र में बिछाई जाती है। सीधी सी बात है, अपवाह क्षेत्र में नदियों के द्वारा बिछाई जा रही है। क्यों? क्योंकि कछार जो है वो नदियों के जस्ट किनारे में होते हैं। बिकॉज मैं गांव से बिलोंग करती हूँ तो मुझे पता है कि जो हमारा कछार है वो जस्ट नदी के बगल में ही है और नदी में यदि कभी बाढ़ आती है तो वो कछार डूब भी जाता है, ऐसा मैंने देखा है। तो इस कारण से कछारी मिट्टी जो है वो नदियों के द्वारा अपने अपवाह क्षेत्र में बिछाई जाती है और वहाँ पर लोग कछार बना लेते हैं, वहाँ पर सब्जी भाजी उगाई जाती है और छोटे-छोटे फलों को उगाते हैं वहाँ पे।
यह मध्य प्रदेश में बाढ़ के द्वारा बहाकर लाई गई मिट्टी है। इस मिट्टी का विस्तार मध्य प्रदेश के चंबल और उसकी सहायक नदियों के क्षेत्र में होता है। भिंड, मुरैना, ग्वालियर जिले में यह मिट्टी मुख्य रूप से पाई जाती है। इस मिट्टी में सरसों, गेहूं, गन्ना और फसलों का उत्पादन किया जाता है। देखिए, जैसे ही बात हो गई भिंड मुरैना की, आपने पढ़ लिया भिंड मुरैना, आपको दिमाग में आ जाना चाहिए कि भाई यहाँ पे पक्का सरसों की खेती होती होगी। नरसिंहपुर की बात हो गई तो नरसिंहपुर में आपको पता है कि गन्ने की खेती होती है। अब बात कर लेते हैं मृदा अपरदन की। मृदा अपरदन का मेन मोटिव क्या है, मृदा कैसे अपरदित होती है, क्यों होती है, कैसे हम इसे अपरदन से बचा सकते हैं, कितने प्रकार का अपरदन होता है, हम सारी चीजें देखते चलेंगे। देखिए, ये मान लीजिए ये मृदा है तो इसका अपरदन हुआ है। कैसे? आपको कभी भी मृदा ऐसी कटी तो दिखेगी नहीं, तो उसका मतलब ये है कि यहाँ से जल बहा होगा, जिस कारण से ये पूरा एरिया जो है कट गया और आपको फल भी दिखाई, फसल दिखाई दे रही है और उसके नीचे उसकी जड़ें भी दिखाई दे रही हैं। मृदा अपरदन, मृदा को अपने स्थान से विविध क्रियाओं द्वारा हटाया जाना मृदा अपरदन कहलाता है एक लाइन में। इसके अलावा जब हम बात करते हैं, आंकड़ों के अनुसार 6 लाख एकड़ बहुभूल कृषि भूमि इन खड्डों में परिवर्तित हो गई है। किन खड्डों में? जो कि मृदा अपरदन से निर्मित होते हैं। तेज जलधारा द्वारा मृदा को गहरा काटना अवनालिका अपरदन कहलाता है। प्रदेश में सर्वाधिक मृदा अपरदन चंबल नदी के द्वारा होता है। वहीं मृदा के क्षरण को रेंगती हुई मृत्यु भी कहा जाता है। ये कहने का आश्रय क्या है? देखिए, मृदा अपरदन जो है यह सीधा सीधा मतलब यह है कि मृदा को किसी भी विधि के द्वारा जब अपने एक विशेष स्थान से हटाया जाता है या मृदा हटती है तो उसे ही मृदा का क्षरण या मृदा का अपरदन कहा जाता है। मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा जो अपरदन करती है वो है चंबल नदी, और मृदा के अपरदन को ही रेंगती हुई मृत्यु कहा जाता है, क्योंकि आपको पता होगा मानव के जीवन का यापन करने के लिए सबसे जो प्रमुख चीज है वो है खाना अर्थात भोजन, और भोजन का निर्माण ही मृदा से होता है। और मृदा का जब अपरदन हो रहा है तो इसे रेंगती हुई मृत्यु कहा जाता है कि यदि ये पूरी अपरदित हो गई तो सभी लोगों के पास मृत्यु के अलावा कोई दूसरा चारा नहीं रहेगा। बात कर लेते हैं मृदा अपरदन के सामाजिक कारकों की अर्थात सामाजिक कारणों की। मृदा अपरदन क्यों होता है? सबसे पहली चीज वनों की कटाई। वनों की कटाई होने से मृदा अपरदन का कैसे संबंध है? देखिए, जब हम बात कर रहे हैं वनों की कटाई की, अब वनों की कटाई से संबंध कैसा है? जब पेड़ कहीं हिस्से पे लगे होते हैं, जैसे इस हिस्से पे मान लीजिए यहाँ पर एक पेड़ स्थित है, ठीक, अब यहाँ पर इस पेड़ की जो जड़ें हैं वो यहाँ तक फैली हुई हैं, जड़ें अंदर तक फैली हुई हैं और मृदा जो है वो ऊपर रहती है। ठीक, अब कोई व्यक्ति आया और उसने इस पेड़ को काट दिया। अब इस पेड़ को जब व्यक्ति ने काटा तो वो जड़ के साथ ही पेड़ को काटता है, जड़ उखाड़ देता है, या तो फिर अब पेड़ क्योंकि खट कट चुका है तो ये जो जड़ें हैं ये पूरी ढीली पड़ जाएंगी और सूख जाएंगी। तो इस वजह से ये जो जड़ें हैं जिन्होंने इस मिट्टी को पूरा कवर करके रखा हुआ था, पकड़ा हुआ था, जब ये छूट जाएंगी तो यहाँ से जो पूरी मिट्टी है वर्षा के साथ बह जाएगी। जैसे यहाँ पे वर्षा होगी, यहाँ पे पानी आएगा तो ये जो पूरी मिट्टी है, क्योंकि जड़ें यहाँ पे छूट चुकी हैं या फिर कट चुकी हैं या तो उखड़ चुकी हैं, तो यहाँ पे मिट्टी का कोई सपोर्ट नहीं बचा। इस वजह से जैसे ही पानी आएगा तो मिट्टी जो है वो पानी में घुलकर बह जाएगी। तो इस कारण से मृदा का पहला अपरदन होता है। दूसरे कारण की बात करते हैं, अति चराई या अतिचारण। अतिचारण का मतलब होता है पशु पक्षी, पशुओं के द्वारा जो पेड़ों का या फसलों का चारण, मतलब फसलों को खाया जाता है, उसका भी सेम रीजन यही है कि देखिए जड़ें कमजोर हो जाएंगी तो मिट्टी बह जाएगी पानी के साथ। भूमि उपयोग की प्रकृति, भूमि उपयोग की प्रकृति देखिए, एक तो हम करते हैं झूम खेती, कुछ लोग ऐसा करते हैं झूम खेती की जाती है, जिसकी वजह में क्या होता है कि एक खेत का एरिया डिसाइड किया जाता है, वहाँ पे कृषि करते हैं, उसके बाद जब उससे फल और फसल प्राप्त हो जाती है उसके बाद उस एरिया को जला दिया जाता है। अब जलाने के बाद तो मृदा की उर्वरक क्षमता कम हुई, इसके साथ ही साथ में वहाँ पे सालों साल अब कुछ नहीं लगेगा, इस वजह से जैसे ही वर्षा होगी तो वो पूरा एरिया पानी के साथ बहने लगेगा धीरे धीरे करके। इसके साथ ही साथ में दूसरी बात ये कि जब हम सीढ़ी नुमा किसी जगह पर कृषि करते हैं, अर्थात मान लीजिए ये एक सीढ़ी है और इस सीढ़ी में आपने यहाँ पे चाय का पेड़ लगा दिया, यहाँ पे आपने टमाटर का पेड़ लगा लिया, यहाँ पे आपने आलू का पेड़ लगा लिया। अब ऐसे स्थान पे जब आप कृषि कर रहे हैं और जब वर्षा ऊपर से हो रही है तो वर्षा के होने के कारण ये जो क्षेत्र है अब यहाँ से जो मिट्टी है ये नीचे की तरफ में पिघल कर आना चालू कर देगी, बहना चालू कर देगी। इस वजह से प्रकृति उपयोग की प्रकृति भी। खेती करने की विधियां, सेम रीजन है, खेती करने की विधियां हमने बात कर ली। इस हिसाब से हम देखते हैं कि मृदा के अपरदन के निम्न कारण हो सकते हैं। अब मृदा अपरदन कितने प्रकार का होता है वो देख लेते हैं। मृदा अपरदन सामान्य अथवा भूगर्भिक अपरदन, धारा तट अपरदन, तीव्र अपरदन, सुपर्ण अपरदन, अवनालिका अपरदन, आशफाल अपरदन, परत अपरदन और शूद्र धारा अपरदन। देखिए आपको कंफ्यूजन होगा इसमें कितने सारे प्रकार का अपरदन होता है।
हम ऐसे चलते चलेंगे एक एक करके। सबसे पहला है सामान्य अथवा भूगर्भिक अपरदन। ये एकदम सामान्य अपरदन होता है जो कि सबसे ज्यादा देखने के लिए मिलता है। इस अपरदन में क्या होता है, नदी अथवा जल अपने प्रवाह क्षेत्र से निकलते हुए चट्टानों को काटते हुए चलती है, तो इसे कहते हैं सामान्य अथवा भूगर्भिक अपरदन। और ये आपको इमेज में दिखाई दे रहा होगा कि ये नदी यहाँ से बह रही है और इस एरिया से, ये जो नीचे वाला एरिया है, यहाँ से ये सबसे पहले चट्टान को काटते हुए बही है और फिर यहाँ पे ऊपर पे भी इसने चट्टान को काटा है। ऊपर पे कैसे चट्टान को काटा, देखिए जब भी नदी में बाढ़ आएगी तो नदी का जल स्तर जो है वो ऊपर उठेगा और ऊपर उठते टाइम जब वो नदी यहाँ से फिर चट्टान को काटते हुए बहेगी। धारा तट अपरदन, धारा तट अपरदन की बात करते हैं तो इस अपरदन में क्या होता है, एक धारा आती है नदी की और ये धारा आसपास के क्षेत्रों को काटते हुए जाती है। आप देख रहे होंगे यहाँ पे जो क्षेत्र है ये कट गए। मुख्यतः ये हमको बरसात के समय में देखने को मिलता है कि नदी की धारा से जो ये क्षेत्र कटते हैं उन्हें ही धारा तट अपरदन कहा जाता है। और नदी के किनारे अर्थात नदी के तट कटते हैं इसमें। यह है तीव्र अपरदन। तीव्र अपरदन का सीधा अर्थ यह होता है कि बरसात के समय में जब नदी बहुत ज़्यादा बाढ़ में बहती है, नदी बहुत ज़्यादा तीव्र हो जाती है, विशाल हो जाती है, तो उस समय जो अपरदन होता है, उस समय जिस क्षेत्र का अपरदन होता है उसे ही तीव्र अपरदन कहा जाता है। जैसे कि आप देख सकते हैं ये जो पूरा क्षेत्र है, ये पूरी ज़मीन यहाँ से कट गई है क्योंकि यहाँ से एक बार नदी बह के गई होगी, इस साइड से एक बार नदी बह के गई होगी, जिस वजह से ये पूरी ज़मीन कट गई है। अगला है हमारा अवनालिका अपरदन। देखिए अवनालिका अपरदन जो है वो आपके लिए महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि मध्य प्रदेश में जो सबसे ज्यादा अपरदन होता है वो होता है अवनालिका अपरदन। इस अपरदन में क्या होता है, इसे गली इरोजन भी कहा जाता है और इस अपरदन में नदी जो है वो बड़े-बड़े खड्डों का निर्माण करती है, खड्डों का निर्माण करती है। और ये जो खड्डे हैं मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा मुरैना जिले में स्थित है और यहाँ पर इन्हीं खड्डों में डाकुओं का निवास हो गया है। कैसे? देखिए इन खड्डों को अगर आप गौर से देखेंगे तो यहाँ पर कोई भी व्यक्ति, बहुत बड़ा व्यक्ति भी यहाँ पे इन खड्डों के पीछे छुप सकता है। तो इधर पे बीहड़ छुपा, डाकू छुपा करते थे बीहड़ों के पीछे और यहाँ से फिर निशानेबाजी या फिर बंदूक वगैरह चलाया करते थे, जिससे पुलिस को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी इन सब चीज़ों को लेकर। तो यह किस जिले में होता है? तो मुरैना जिले में होता है। किस नदी के द्वारा किया जाता है? तो चंबल नदी के द्वारा किया जाता है। क्या कहलाता है? तो इसे गली इरोजन या फिर अवनालिका अपरदन भी कहा जाता है। यह है सपर्ण अपरदन। इसका मतलब यह है कि नदी जब सर्प के आकार में बहते हुए अपरदन करती है तो उसे कहा जाता है सपर्ण अपरदन।
आसफाल अपरदन। आसफाल अपरदन का सीधा संबंध है जब किसी रोड से, जैसे कि देखिए आप देख रहे होंगे इसमें जो रोड है, इस अपरदन में जो रोड है ये रोड ही कट गई है। इसका मतलब क्या है, देखिए मान लीजिए यहाँ पर एक रोड जा रही है, ये एक रास्ता जा रहा है और इस रास्ते के किनारे वाले हिस्से में, इस वाले हिस्से में थोड़ा सा अपरदन होता है, भूमि का अपरदन, क्योंकि नीचे जब मिट्टी है, मिट्टी खिसकेगी तभी तो ऊपर वाला भाग खिसकेगा ना, तो जैसे ही मिट्टी, नीचे वाली मिट्टी खिसकती है तो ऊपर वाला भाग जो है वो ढह जाता है, गिर जाता है, तो इसे ही कहा जाता है आसफाल अपरदन। ये बहुत बड़ी समस्या है। परत अपरदन। परत अपरदन में होता यह है कि नदी के द्वारा तो नदी के द्वारा या वर्षा के द्वारा मिट्टी की परत के बाद परत काटी जाती है, जिसे ही परत अपरदन कहते हैं। एक साथ मिट्टी पूरा भाग नहीं काट लेती नदी, एक के बाद एक परत वाइज उसे काटती है। अब बात कर लेते हैं कृषि की। मध्य प्रदेश में कृषि, आप देख रहे हैं मिट्टी लगी हुई है, इसमें छोटे छोटे पौधे लगे हुए हैं, अर्थात कृषि प्रारंभ हो चुकी है। मध्य प्रदेश में कृषि, एग्रीकल्चर लैटिन भाषा का शब्द है। देखिए मृदा भी लैटिन भाषा का शब्द ही था, वैसे ही एग्रीकल्चर भी जो है वो भी लैटिन भाषा का शब्द है, जो कि एग्रोस तथा कल्चर से मिलकर बना हुआ है, जिसका अर्थ होता है भूमि और जुताई, अर्थात एग्रीकल्चर का अर्थ होता है भूमि की जुताई करना। विश्व में कृषि का विकास दस हजार बीसी से पूर्व आरंभ माना जाता है। कृषि में, कृषि को सभी सभ्यताओं की जननी कहा जाता है। मध्य प्रदेश एक कृषि प्रधान राज्य है। मध्य प्रदेश में कृषि विभाग का नाम अब किसान कल्याण विभाग तथा कृषि विभाग कर दिया गया है। मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था कृषि प्रधान अर्थव्यवस्था है। यहाँ की आजीविका का मुख्य स्रोत कृषि है। मध्य प्रदेश की लगभग जनसंख्या का सत्तर प्रतिशत भाग कृषि एवं उसके सहायक क्षेत्रों पर निर्भर है। इसका सीधा मतलब ये हुआ कि कृषि मध्य प्रदेश के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ है। मध्य प्रदेश की कुल जनसंख्या का सत्तर प्रतिशत कृषि पर निर्भर होता है। कृषि अर्थात एग्रीकल्चर शब्द लेटिन भाषा से लिया गया है और जो कि लेटिन भाषा के एग्रोस और कल्चर से संबंधित है, जिसका अर्थ होता है भूमि और जुताई, अर्थात भूमि की जुताई करना। मध्य प्रदेश में कृषि जोत का सर्वाधिक औसत आकार हरदा जिले में स्थित है, जबकि न्यूनतम औसत आकार कटनी जिले और नीमच जिले में है। मध्य प्रदेश को कृषि के क्षेत्र में अभूतपूर्व प्रगति के लिए 16 नवंबर 2017 को नई दिल्ली में पुरस्कृत किया गया है। वहीं एशिया का सबसे बड़ा दलहन अनुसंधान केंद्र सीहोर जिले के अमलाहा में प्रस्तावित है। मध्य प्रदेश में अंगूर अनुसंधान संस्थान रतलाम जिले में है। वहीं प्रदेश का खाद्यान्न उत्पादन में देश में चौथा स्थान है और मध्य प्रदेश को लगातार पांचवें वर्ष कृषि क्रमण अवार्ड से नवाजा गया है। देखिए अब थोड़ा अच्छे समझते हैं।
कृषि को हमने देख लिया, एग्रीकल्चर के शब्द से बना है, लेटिन भाषा के शब्द से बना हुआ है। एग्रीकल्चर मध्य प्रदेश में कितने प्रतिशत होता है? लगभग सत्तर प्रतिशत जनसंख्या एग्रीकल्चर पर ही डिपेंड है। मध्य प्रदेश में मध्य प्रदेश को पांच बार कृषि कमल अवार्ड मिल चुका है। किस कारण से? उन्नत एग्रीकल्चर के कारण से, उन्नत कृषि के कारण से। बस इतना आपको यहाँ पे याद रखना है। विस्तार की बात करेंगे कि मध्य प्रदेश में जो कृषि क्षेत्र है उन कृषि क्षेत्रों का विस्तार किस किस जिले में आता है और कितने कृषि क्षेत्र मध्य प्रदेश में कुल हैं। पहला है ज्वार का क्षेत्र, फिर है गेहूं और बाजरा का क्षेत्र, कपास व गेहूं का क्षेत्र, कपास का क्षेत्र, चावल व कपास का क्षेत्र, चावल, कपास और ज्वार का क्षेत्र। गुना, शिवपुरी, श्योपुर, पश्चिमी मुरैना। इसका मतलब है ये उत्तर की, उत्तर की बात हुई, उत्तर में ये जिले स्थित है और उत्तर का क्षेत्र है। बघेलखंड, मालवा का पठार, भिंड और ग्वालियर। बघेलखंड, मालवा का पठार, मालवा का पठार जो हो गया वो पश्चिमी क्षेत्र हो गया, और बघेलखंड की जब हम बात करते हैं तो वो नीचे वाला हिस्सा हो गया, उमरिया शहडोल वाला हिस्सा हो गया। उज्जैन, मंदसौर, शाजापुर, राजगढ़, ये जो है सबसे ज्यादा पश्चिमी हिस्सा हो गया, जो कि ऊपर की तरफ में लगता है, उत्तर पश्चिमी हिस्सा हो गया। खंडवा, खरगोन, बड़वानी, धार, इंदौर के जिले हैं ये सारे के सारे, तो नीचे वाला दक्षिणी वाला हिस्सा हो गया, ये कपास का क्षेत्र जो है। और कपास के उत्पादन के कारण ही खंडवा और खरगोन दोनों को सुनहरे जिले भी कहा जाता है। कृषि विभाग द्वारा विभाजित मध्य प्रदेश को 11 कृषि जलवायु क्षेत्रों में बांटा गया। कितने क्षेत्रों में? 11 कृषि जलवायु क्षेत्रों में। इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, सिर्फ हम पढ़ लेते हैं, एक बार आपके माइंड में रहेगा। छत्तीसगढ़ का मैदान, जिला लगता है बालाघाट, फसल होती है चावल की फसल, मृदा होती है लाल पीली मृदा। फिर आता है उत्तरी पहाड़ी और छत्तीसगढ़ का क्षेत्र, जिला लगता है मंडला, सीधी और शहडोल। फिर आता है चावल, और साथ ही साथ में किस मिट्टी में होता है तो लाल पीली मिट्टी में इसका उत्पादन होता है। उत्तरी पहाड़ी और छत्तीसगढ़ का क्षेत्र, जिला लगता है मंडला, सीधी और शहडोल। फसल का उत्पादन होता है चावल का, मृदा होती है लाल पीली मृदा। फिर आता है कैमूर वन पठार एवं सतपुड़ा की पहाड़ी, जिला लगता है सतना, सीधी, पन्ना, जबलपुर, कटनी, सिंगरौली। फिर बात करते हैं मध्य नर्मदा घाटी की, जिसमें जिला लगता है नरसिंहपुर, होशंगाबाद, सीहोर और रायसेन। देखो नरसिंहपुर की जब बात करते हैं तो गन्ना उत्पादन में प्रथम है, होशंगाबाद की बात करते हैं तो यहाँ पर पचमढ़ी स्थित है, सीहोर की बात करते हैं तो यहाँ पर हथनौरा नामक स्थान है जिसमें सबसे ज्यादा प्राचीन मानव सभ्यता के साक्ष्य मिलते हैं। रायसेन की बात करते हैं तो यहाँ पर मंडीदीप कारखाना स्थित है। फसल कौन सी उत्पादित होती है? गेहूं की। मृदा है गहरी काली मिट्टी। विंध्यन का पठार, विंध्य का पठार जिला है भोपाल, सागर, दमोह, विदिशा, रायसेन और सीहोर। फसल है गेहूं और ज्वार की। फिर मृदा की बात करते हैं मध्य और काली, मध्य और काली मृदा। मध्य क्षेत्र की बात करते हैं, जिला है भोपाल, रायसेन, सागर और दमोह। फसल लगती है गेहूं और ज्वार की। ये महत्वपूर्ण नहीं है इसलिए मैं जल्दी से पढ़ के स्लाइड कर रही हूँ।
बुंदेलखंड जिला है छतरपुर, दतिया, टीकमगढ़, शिवपुरी। मृदा है लाल काली मृदा, फसल है गेहूं और ज्वार क्षेत्र। सतपुड़ा का पठार जिला है बैतूल, छिंदवाड़ा। मृदा लगती है उथली काली मिट्टी, फसल है गेहूं और ज्वार का। और आता है मालवा का पठार, जिला है मंदसौर, नीमच, रतलाम, उज्जैन, देवास, उज्जैन, इंदौर और आगर मालवा। फसल होती है सोयाबीन की। फिर बात करते हैं निमाड़ की, जिला है खंडवा, खरगोन, हरदा, धार। मृदा है मध्यम काली मिट्टी, फसल है कपास और ज्वार की। झाबुआ की पहाड़ी, जिला लगता है झाबुआ, धार, अलीराजपुर। मृदा है मध्यम काली मृदा। ठीक, देखो मध्य प्रदेश को जो क्या ग्यारह कृषि क्षेत्रों में बांटा गया है वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, आपसे यहाँ से क्वेश्चन बिल्कुल नहीं बनेगा, इसलिए हम यहाँ से आगे बढ़ गए थे। अब देखते हैं मध्य प्रदेश में मौसम के आधार पर फसलों को कितने भागों में बांटा गया है। तो ये तीन भाग होते हैं, पहला होता है रबी की फसल, दूसरा होता है खरीफ की फसल और तीसरा होता है जायद की फसल। देखिए जायद की फसल में वे फसलें आती हैं जो कि मुख्य रूप से बहुत ही कम समय के लिए आती हैं, जैसे कि मौसमी फसलें होती हैं, जैसे सब्जियां हो गई या फ्रूट्स हो गए, वो जायद की फसलों में आते हैं। रबी की फसल, रबी की फसल को शरद ऋतु के आगमन के समय बोया जाता है। इस फसल, इन फसलों के उत्पादन में मौसम में नमी और शुष्कता आवश्यक होती है। इनकी बुआई अक्टूबर से नवंबर में की जाती है और कटाई मार्च से अप्रैल में। फसल कौन-कौन सी होती है रबी की? तो गेहूं, चना, मटर, राई, सरसों और अलसी जो है वो रबी की फसल के अंतर्गत आते हैं। रबी की फसल गेहूं, चना, मटर, राई, सरसों और अलसी। फिर बात कर लेते हैं खरीफ की फसल। खरीफ की फसल को वर्षा ऋतु के आगमन में बोया जाता है। इस फसल में अत्यधिक पानी की आवश्यकता होती है, इस कारण से वर्षा के आगमन में बोया जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट चावल, चावल, तुअल आदि जो है इस खरीफ की फसल के अंतर्गत आते हैं। चावल, तुअल, मक्का, सूरजमुखी आदि। बुआई कब होती है? मई से जून में इसकी बुआई होती है। बुआई अर्थात वर्षा के आगमन के समय, मतलब जून का समय चल रहा होता है, तो जून के समय में इसकी बुआई होती है। कटाई की बात करें तो अक्टूबर से नवंबर, अर्थात ठंड के समय में, जब ठंड आने लगती है अक्टूबर से नवंबर में, तब इस फसल की कटाई हो जाती है। कैसे याद रखना है? देखो खरीफ की बात हो रही है तो खरीफ की जो फसल है वो वर्षा के आगमन के समय बोई जाती है और सबसे ज्यादा पानी किस फसल में लगता है तो वो लगता है चावल की फसल में। तो आपको याद रहेगा कि चावल की जो फसल है वो खरीफ की फसल से संबंधित है। अब चावल अगर खरीफ की है तो गेहूं किसका होगा? रबी की फसल से संबंधित होगा। फिर आती है जायद की फसलें। जायद की फसलें मौसमी फसलें होती हैं। इनमें मुख्यतः सब्जियों का उत्पादन होता है, जैसे कि ककड़ी, तरबूज, खीरा, डींगरा और मौसमी फसलें। देखिए बोर्ड थोड़ा दिक्कत कर रहा है।
मध्य प्रदेश राज्य की मुख्य फसलों की जब हम बात करते हैं, इनको थोड़ा हम डिटेल में लेके चलेंगे क्योंकि इनसे क्वेश्चन बनते हैं कि किस फसल का उत्पादन किस जिले से सर्वाधिक होता है, इस वजह से हम इसको लेके चलने वाले हैं। देखते हैं गेहूं। गेहूं एक समशीतोष्ण कटिबंधीय पौधा है। किस, कौन सी फसल है ये जलवायु के आधार पर, तो ये आती है रबी की फसल के अंतर्गत। लेकिन अपने एक विशेष गुण के कारण यह संसार भर के सभी देशों में उत्पादन किया जाता है। किस गुण के कारण? क्योंकि गेहूं से अत्यधिक मात्रा में हमें कार्बोहाइड्रेट प्राप्त होता है। मध्य प्रदेश में देश के लगभग 19% गेहूं का उत्पादन किया जाता है। गेहूं उत्पादन में मध्य प्रदेश देश में दूसरा स्थान रखता है। वहीं यह राज्य में प्रमुख सिंचित फसल है और प्रदेश का सर्वाधिक गेहूं मालवा के पठार में उत्पादित होता है। गेहूं का सर्वाधिक उत्पादन होशंगाबाद जिले में होता है और गेहूं के उत्पादन के लिए हल्की दोमट मिट्टी की आवश्यकता होती है। प्रदेश में मालवा के पठार को गेहूं की टोकरी के रूप में जाना जाता है और मध्य प्रदेश में होशंगाबाद, रायसेन, उज्जैन, शिवपुरी, विदिशा, हरदा, सीहोर, श्योपुर, भिंड, सतना और मंदसौर जिलों में गेहूं का उत्पादन होता है। मालवा क्षेत्र में उज्जैन और सीहोर में गेहूं की एक सर्वश्रेष्ठ किस्म सरबती गेहूं का उत्पादन किया जाता है। कंफ्यूजन? ठीक है। देखो, मध्य प्रदेश में जब हम गेहूं की बात कर रहे हैं तो गेहूं जो है वो मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा उत्पादित होता है। भारत में ये दूसरे नंबर पे आता है गेहूं के उत्पादन में। मध्य प्रदेश में भी किस क्षेत्र में सबसे ज्यादा उत्पादन होता है? तो मालवा के क्षेत्र में होता है। तो मालवा के क्षेत्र में सबसे ज्यादा उत्पादन होता है और मालवा को ही गेहूं की टोकरी के नाम से भी जाना जाता है। और यही जो मालवा है इसी के अंतर्गत जिले आते हैं शिवपुरी, विदिशा, हरदा, सीहोर, श्योपुर, इंदौर और उज्जैन वाले जो जिले हैं वही मालवा के अंतर्गत आते हैं। गेहूं कौन सी फसल है? तो गेहूं जो है वो रबी की फसल है। इसके साथ ही साथ में गेहूं का उत्पादन सबसे ज्यादा मध्य प्रदेश में किस जिले के अंतर्गत होता है? तो गेहूं का उत्पादन सबसे ज्यादा मध्य प्रदेश में होशंगाबाद जिले के अंतर्गत होता है। पठार की बात करेंगे तो मालवा के पठार के अंतर्गत। आपको इतना ही याद रखना है, बहुत ज्यादा याद करने की जरूरत नहीं है। अब देश के कितने गेहूं का उत्पादन होता है? तो देश के कुल 19% गेहूं का उत्पादन जो है वो मध्य प्रदेश से होता है। मध्य प्रदेश में गेहूं की एक विशेष किस्म जिसे कहा जाता है शरबती गेहूं। आपने शरबती गेहूं का जो ऐड है वो आशीर्वाद आटे के ऐड में देखा होगा कि शरबती गेहूं जो है कहाँ से उत्पादित किया जाता है, तो मध्य प्रदेश के उज्जैन और सीहोर से उत्पादन किया जाता है। गेहूं की प्रमुख किस्म कौन-कौन सी हैं? शरबती गेहूं जो सबसे ज्यादा सर्वश्रेष्ठ और प्रमुख है, जिसका उत्पादन उज्जैन और सीहोर से होता है। फिर अगला है लोकवन, दूसरा है नर्मदाचारी, सुजाता, गेहूं 320, गेहूं 322, गेहूं 301।
सॉरी गेहूं 306। चावल के उत्पादन की बात करते हैं, चावल की बात करते हैं। चावल जो यह फसल है, यह फसल है खरीफ की, जो कि वर्षा के समय बोई जाती है और इसमें अत्यधिक जल की आवश्यकता होती है। चावल मूल रूप से खरीफ की फसल है, इसके उत्पादन में 150 से 200 सेंटीमीटर वर्षा की आवश्यकता होती है, बिल्कुल सही बात है। साथ ही 24 से 30 डिग्री तापमान की आवश्यकता होती है। इस फसल हेतु लाल पीली मिट्टी एवं दोमट मिट्टी की आवश्यकता होती है। मध्य प्रदेश में अधिकांश व्यक्तित्वों या व्यक्तियों का प्रमुख खाद्यान्न चावल है। इसका मतलब है प्रदेश में सबसे ज्यादा लोग चावल ही खाते हैं। मध्य प्रदेश में कुल चावल उत्पादन का 74% उत्पादन अकेले केवल और केवल बालाघाट जिले से होता है। गेहूं उत्पादन सर्वाधिक होशंगाबाद जिले में, चावल उत्पादन सर्वाधिक बालाघाट जिले में। प्रति हेक्टेयर भूमि में चावल का सर्वाधिक उत्पादन होशंगाबाद जिले के अंतर्गत होता है। धार अनुसंधान सॉरी धान अनुसंधान केंद्र बड़वानी जिले में स्थित है। सर्वाधिक चावल उत्पादक जिला बालाघाट है। प्रमुख चावल उत्पादक जिले बालाघाट, कटनी, शिव, सिवनी, सतना, शहडोल और चावल उत्पादन जिले एक किलोमीटर प्रति हेक्टेयर में अशोकनगर, श्योपुर, ग्वालियर, भिंड और हरदा, इसके आगे होशंगाबाद भी लग जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ? सीधा मतलब ये हुआ कि चावल का सर्वाधिक उत्पादन जो है वो बालाघाट जिले में होता है। प्रदेश का लगभग पूरे चावल का उत्पादन में से चौहत्तर प्रतिशत चावल का उत्पादन बालाघाट जिले के अंतर्गत होता है। लेकिन जब हेक्टेयर की बात आए कि कितने हेक्टेयर में बोया जा रहा है और उत्पादन किया जा रहा है, तो उस हिसाब से जब हम देखते हैं तो होशंगाबाद जिला जो है वो फर्स्ट नंबर पे आता है। चावल मुख्यतः हम देख चुके हैं कि ये बहुत ज़्यादा पानी मांगता है, इस यह फसल बहुत ज़्यादा पानी मांगती है और इस फसल में आवश्यकता होती है दोमट मिट्टी की या फिर लाल पीली मिट्टी की। मक्का, मक्का की बात करते हैं। मक्का का वानस्पतिक नाम जियापेन है। यह मक्का तथा मक्का ग्रोमिनी का कुल का पौधा है। यह खरीफ की फसल व रबी की फसल दोनों मौसम की फसल है। मक्का उत्पादन में मध्य प्रदेश का देश में तीसरा स्थान है, मतलब अच्छा खासा मक्का यहाँ से उत्पादित होता है। और इसके साथ ही साथ में इसके उत्पादन के लिए 50 से 75 सेंटीमीटर वर्षा की आवश्यकता होती है, मतलब बहुत ज़्यादा वर्षा की आवश्यकता नहीं होती, नॉर्मल वर्षा में भी ये हो जाएगा। सिंचित फसल है, सिंचाई भी करेंगे तो भी हो जाएगा। तापमान की बात करते हैं, 21 से 27 डिग्री तापमान की इसके उत्पादन के लिए आवश्यकता होती है। इसका उत्पादन कम उपजाऊ और उबड़-खाबड़ भूमि पर भी हो सकता है। मक्का का सर्वाधिक उत्पादन छिंदवाड़ा जिले में होता है। मक्का उत्पादन छिंदवाड़ा जिले में मक्का महोत्सव भी आयोजित किया गया था मक्का के सर्वाधिक उत्पादन के कारण।
आगे बात करेंगे, प्रमुख मक्का उत्पादक जिले हैं धार, छिंदवाड़ा, बड़वानी, झाबुआ और रतलाम। प्रति हेक्टेयर भूमि पर मक्का का सर्वाधिक उत्पादन होता है बुरहानपुर, धार, श्योपुर, रतलाम और जिलों में। और मक्का उत्पादन मध्य प्रदेश में विगत वर्षों में की तुलना में आठ दशमलव इक्यासी प्रतिशत की वृद्धि हुई है। अब इसमें इंपॉर्टेंट क्या याद रखना है, देखो मक्का का उत्पादन मध्य प्रदेश में होता है, देश में तीसरा स्थान रखता है। वर्षा की बात करें तो 50 से 75 सेंटीमीटर के आसपास इसमें वर्षा लगती है। इसके अलावा सबसे ज़्यादा किस जिले में होता है? छिंदवाड़ा जिले में होता है। जब हम प्रति हेक्टेयर की बात करते हैं तो धार जिले में होता है। इसके बाद हम बात करेंगे कि मध्य प्रदेश में यह जो मक्के का उत्पादन है, इस कारण से किस जिले में मक्का महोत्सव आयोजित किया गया है, तो छिंदवाड़ा जिले में मक्का महोत्सव आयोजित किया गया है अत्यधिक मक्का उत्पादन के कारण। नेक्स्ट फसल में चलते हैं, चने की फसल। चने का वास्तविक नाम सीसर एरिटीनम होता है। यह ल्यूमेनिस कुल का पौधा है। चना रबी की फसल है। साथ ही साथ में देश के कुल चना उत्पादन में मध्य प्रदेश का प्रथम स्थान है। और मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा चना किस जगह उत्पादित होता है, तो वो होगा विदिशा में, विदिशा जिले के अंतर्गत। जबकि महाराष्ट्र द्वितीय स्थान रखता है चने के उत्पादन में और राजस्थान जो है वो थर्ड या तृतीय स्थान रखता है। यह मध्य प्रदेश की मुख्य दलहन की फसल है, जिसे प्रदेश के कुल क्षेत्र के 45% क्षेत्र पर पैदा किया जाता है। इसके तापमान के लिए, इसके ता, सॉरी, इसके उत्पादन के लिए 15 से 25 डिग्री सेल्सियस का तापमान आवश्यक होता है और इसमें 30 से 50 सेंटीमीटर वर्षा की आवश्यकता होती है। मध्य प्रदेश में चना के उत्पादन में पूर्वी मालवा, बुंदेलखंड और बघेलखंड, मध्य नर्मदा घाटी के क्षेत्र शामिल है। सबसे ज्यादा उत्पादक जिलों की बात करें तो मैंने पहले बता दिया कि विदिशा, उसके बाद में छिंदवाड़ा, राजगढ़, उज्जैन, धार, सागर, भिंड, श्योपुर और खंडवा जिले आते हैं। इजी, क्या चीजें याद रखनी है? चने का उत्पादन होता है किस आ, कौन सी फसल है ये, तो हमने देख लिया कि चने का उत्पादन होता है, ये रबी की फसल है। और ये किस जिले में उत्पादित की जाती है? सबसे ज्यादा जो है विदिशा जिले के अंतर्गत होती है। वर्षा कितनी मांगती है ये, तो वर्षा 30 से 50 सेंटीमीटर, मतलब बहुत कम वर्षा माँगता है। इसके अलावा इसका वैज्ञानिक नाम क्या है, बस इतना ही आपको याद रखना है चने की डिटेलिंग में। ये आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए हर एक स्लाइड का, आपको बाद में ये काम आता है। और कोशिश कीजिए आप अपने स्वयं के नोट्स खुद से ही रेडी कीजिए, किसी और के नोट्स का यूज ना करें तो ज़्यादा बेहतर होगा, एग्जाम में ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा ये। सोयाबीन, सोयाबीन का वैज्ञानिक नाम ग्लाइसिन मैक्स है। सोयाबीन लिग्यूमिनेसी कुल का पौधा है, जिस कुल का पौधा क्या था, चना भी इसी कुल का पौधा था।
भारत केवल मध्य प्रदेश के सोयाबीन उत्पादन के कारण ही विश्व में सोयाबीन उत्पादन में पांचवा स्थान रखता है, मतलब सोयाबीन का सर्वाधिक उत्पादन मध्य प्रदेश में होता है। तो सोयाबीन के सर्वाधिक उत्पादन किस जिले में, किस जिले में होता है? तो जब हम जिले की बात करते हैं तो ये पूरा का पूरा मालवा क्षेत्र में होता है, मतलब उज्जैन वाले क्षेत्र में होता है। इसके अलावा प्रदेश में सोयाबीन की कृषि सर्वप्रथम वर्ष उन्नीस सौ बासठ में मालवा क्षेत्र के अंतर्गत देवास जिले में की गई थी। अब सोयाबीन उत्पादक जिले कौन-कौन से? सबसे ज्यादा तो उज्जैन में होता है। उसके बाद हम देखते हैं धार, मंदसौर, विदिशा, रतलाम, बुरहानपुर, श्योपुर और मुरैना जिलों में सोयाबीन का उत्पादन होता है। इसके अलावा राष्ट्रीय सोयाबीन अनुसंधान केंद्र इंदौर में स्थित है और राज्य सोयाबीन अनुसंधान केंद्र उज्जैन में स्थित है। आपको महत्वपूर्ण क्या याद रखना है, इसका वैज्ञानिक नाम ग्लाइसिन मैक्स है कि ग्लाइसिन मैक्स इसका वैज्ञानिक नाम है। सबसे ज्यादा कहाँ पर उत्पादित होता है? मध्य प्रदेश में। क्षेत्र लगता है मालवा का क्षेत्र, जिला लगता है उज्जैन। भारत में कौन सा स्थान रखता है? भारत सोयाबीन उत्पादन में पांचवा स्थान रखता है। मध्य प्रदेश भारत में कौन सा स्थान रखता है? पहला स्थान रखता है। बस। कपास, देखिए कपास महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि कपास के सर्वाधिक उत्पादन के कारण ही खंडवा खरगोन जाने जाते हैं। कपास का वैज्ञानिक नाम गोसिपियम है। ये मालवेसी कुल का पौधा है। कपास का उत्पादन प्रदेश के मालवा के पठार में, देखो मालवा के पठार में ही खंडवा खरगोन आते हैं, एवं नर्मदा ताप्ती घाटी में होता है। फिर यह खरीफ की फसल है। किस चीज की? खरीफ की, मतलब ये वही है वर्षा के समय समय बोई जाती है और ठंड के समय में काट ली जाती है। कपास उत्पादन के लिए काली मिट्टी सर्वाधिक होती है। मैंने बताया था काली मिट्टी पढ़ाते टाइम ही कि कपास उत्पादन के लिए ये बहुत ज्यादा उपयोगी होती है। कपास का उत्पादन 20 से 30 डिग्री तापमान के बीच में किया जाता है और 80 सेंटीमीटर औसत वर्षा वाले क्षेत्र में इसका उत्पादन होता है। कपास मध्य प्रदेश की एक प्रमुख वाणिज्यिक फसल है। वाणिज्यिक फसल का मतलब होता है जिससे अत्यधिक धन की प्राप्ति होती है, वह फसल। मध्य प्रदेश के खंडवा और खरगोन को अत्यधिक कपास के कारण सुनहरे जिले भी कहा जाता है। कपास को सफेद सोना भी कहा जाता है। ये क्वेश्चन बन सकता है कि सफेद सोना किसे कहा जाता है, तो कपास जो है उसे ही सफेद सोना भी कहा जाता है। फिर बात कर लेंगे सबसे ज्यादा उत्पादक जिले कौन कौन से हैं। पहला जाएगा खंडवा, खरगोन, धार, झाबुआ, छिंदवाड़ा, देवास और रतलाम। कपास की प्रमुख किस्में ये पूछी जाती हैं। बीटी कॉटन होता है, जेके कॉटन होता है, JK four, JK five, H eight, Binni BT, R C H, BT और बीटी कपास या बीटी कॉटन, ये कपास की प्रमुख फसलें हैं। क्या याद रखना है इसमें से?
कपास, कपास का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो गोसिपियम जो है वो कपास का वैज्ञानिक नाम है। किस कुल का पौधा है? तो मालवेसी कुल का पौधा है। किस पठार में सर्वाधिक होता है? मालवा के पठार में। जिला कौन सा लगता है? तो खंडवा खरगोन जिला लगता, खंडवा खरगोन जिला लगता है। वर्षा कितनी माँगता है? 80 सेंटीमीटर तक वर्षा माँगता है। तापमान कितना चाहिए? 20 से 30 डिग्री का तापमान चाहिए इसको। एक प्रमुख वाणिज्यिक फसल है, सफेद सोना कहलाती है, सुनहरे जिले खंडवा खरगोन को माना जाता है इसके उत्पादन के कारण। फिर बात करेंगे ज्वार की। ज्वार की कृषि रबी और खरीफ दोनों मौसम में की जाती है। यह जलोढ़, लाल और मध्यम काली मिट्टी में उत्पादित होता है। ज्वार की फसल कम वर्षा वाली भूमि पर होती है और मध्य प्रदेश के लगभग 4 लाख हेक्टेयर भूमि पर इसकी खेती की जाती है। ज्वार अनुसंधान केंद्र खरगोन जिले में स्थित है और मध्य प्रदेश के प्रमुख ज्वार उत्पादक जिले खरगोन, बड़वानी, खंडवा, छिंदवाड़ा और गुना जिले हैं। देखो ये जो फसलें हैं ना बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, धीरे धीरे आपको खत्म करते चलना है, इनको कम कम चीज़ें याद रखनी है। ज्वार की बात करेंगे, किस कौन सी फसल है? तो रबी और खरीफ दोनों में बोई जाती है। इसके अलावा कम वर्षा, कम वर्षा से सीधे आपको याद आ जाना चाहिए कि बुंदेलखंड वाले क्षेत्र में होती है। ज्वार की खेती मध्य प्रदेश के लगभग 4 लाख हेक्टेयर भूमि पर होती है। सबसे ज्यादा किस जिले से उत्पादित होता है? तो खरगोन जिले से उत्पादित होता है। उसके बाद बड़वानी, खंडवा, छिंदवाड़ा और गुना जिलों में भी इसका उत्पादन किया जाता है। बाजरा की बात करेंगे, बाजरा मुख्यतः खरीफ की फसल है, खरीफ की फसल है। इसके साथ ही साथ में भारत में इस फसल में सूखा सहने की क्षमता अधिक होती है, मतलब ये भी कम वर्षा में हो जाएगी। सूखा सहने की क्षमता अधिक होती है मतलब कम वर्षा के क्षेत्र में इसका भी उत्पादन हो जाएगा। भारत में सर्वाधिक बाजरे का उत्पादन राजस्थान में होता है। यह फसल विपरीत परिस्थितियों और सीमित वर्षा वाले क्षेत्रों में कम उर्वरकों के साथ अच्छा परिणाम देती है, ये बात हम पहले ही कर चुके हैं। मध्य प्रदेश में लगभग 2 लाख हेक्टेयर भूमि पर बाजरे की खेती की जाती है। सरसों, देखिए सरसों के उत्पादन की जैसी बात करते हैं ना तो आपके दिमाग में भिंड और मुरैना आ जाना चाहिए, क्योंकि प्रदेश में सर्वाधिक सरसों का उत्पादन भिंड और मुरैना जिलों में ही होता है। सरसों प्रदेश की दूसरी प्रमुख तिलहन फसल है और भारत में इसके कुल उत्पादन का 10% उत्पादन मध्य प्रदेश से होता है। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक सरसों उत्पादन भिंड और मुरैना जिले में होता है। अफीम की बात करें, अफीम का वानस्पतिक नाम पेपेवर सोमनीफेरम है। मध्य प्रदेश में मंदसौर और नीमच जिले में अफीम का उत्पादन होता है, जिससे मंदसौर सबसे ज्यादा फेमस है। इसके अलावा अफीम का उपयोग दवाइयों के निर्माण में होता है और गैर कानूनी रूप से अफीम का उपयोग नशीले पदार्थों के निर्माण से भी होता है। इससे ब्राउन शुगर और हेरोइन जैसी चीजें भी बनाई जाती हैं। तो अफीम उत्पादक जिला मंदसौर है। इसके अलावा अगर ऑप्शन में मंदसौर ना हो तो नीमच आपको आंसर लगाना है। क्या बनाया जाता है? ब्राउन शुगर और हेरोइन बनाई जाती है। इसके अलावा दवाइयों के निर्माण में भी इसका प्रयोग किया जाता है।
गन्ने की बात करेंगे, मध्य प्रदेश में कुल गन्ना उत्पादन का 50% उत्पादन केवल नरसिंहपुर जिले से होता है। इस कारण क्योंकि यहाँ से सबसे ज्यादा गन्ना बनता है, इस कारण से यहाँ पे सबसे ज्यादा गुड़ भी उत्पादित होता है और शक्कर भी उत्पादित होता है। तो गुड़ उत्पादन में सबसे पहले स्थान पे नरसिंहपुर जिला रहेगा, शक्कर उत्पादन में नरसिंहपुर जिला रहेगा और गन्ना उत्पादन में भी नरसिंहपुर जिला रहेगा। तो इस कारण से क्योंकि गन्ना उत्पादित होता है, इस कारण से गन्ने से ही शक्कर और गुड़ बनाए जाते हैं, इस कारण से ऑप्शन आपका नरसिंहपुर बिल्कुल सही आंसर होगा। ठीक है, किस चीज का? कि गन्ने का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है, शक्कर का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है और हमारा गुड़ का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है। फिर बात कर लेते हैं तंबाकू की। तंबाकू का वानस्पतिक नाम निकोटियाना है। तंबाकू का उत्पादन लाल पीली मृदा में होता है और मध्य प्रदेश में तंबाकू का उत्पादन रीवा जिले में होता है। मतलब मध्य प्रदेश में रीवा जिले में सबसे ज्यादा तंबाकू का उत्पादन होता है। गांजा, गांजे का वानस्पतिक नाम कैनाबिस सेटाइवा है। गांजे का उत्पादन मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में होता है और खंडवा जिला जो है गांजे के उत्पादन में मध्य प्रदेश में फर्स्ट स्थान रखता है, अर्थात प्रथम स्थान रखता है और सेकंड स्थान जो है वो बुरहानपुर जिला लगता है। और ये क्वेश्चन बहुत बार पूछ चुका है कि मध्य प्रदेश में गांजे का उत्पादन कहाँ होता है, तो खंडवा में होता है। अलसी, अलसी का उत्पादन रबी की फसल है ये, और अलसी का उत्पादन सभी प्रकार की मिट्टियों में हो जाता है और सबसे ज्यादा उत्पादक जिले जो हैं वो है रीवा, सागर, दमोह, टीकमगढ़ और सिवनी। सबसे ज्यादा उत्पादन जो है अलसी का वो रीवा जिले के अंतर्गत होता है। देखिए पहला जो मैंने ऑप्शन रखा है ना वो सबसे ज्यादा सर्वाधिक उत्पादक जिलों का ही है, तो जब भी आप पढ़ रहे हैं तो पहला जो ऑप्शन है वो सर्वाधिक उत्पादक जिले होंगे। जैसे कि मूंगफली की बात करते हैं, मूंगफली खरीफ की फसल है और मूंगफली का उत्पादन तेल और भोज्य दोनों के लिए किया जाता है। मतलब एक तो मूंगफली का तेल निकाला जाता है और दूसरी चीज मूंगफली को तल के भी खाया जाता है, विभिन्न प्रकार से भी खाया जाता है, तो इस हिसाब से ये भोज्य के लिए भी जानी जाती है। मध्य प्रदेश में रतलाम, मंदसौर, खरगोन, झाबुआ, बैतूल, छिंदवाड़ा और शाजापुर में इसका उत्पादन होता है। मूंगफली भारत में, मूंगफली उत्पादन में भारत विश्व में प्रथम स्थान रखता है और मूंगफली उत्पादन में भारत में गुजरात राज्य प्रथम स्थान रखता है। इसके अलावा बात कर लेते हैं अरहर की। अरहर का वानस्पतिक नाम कैजनस कजान है। अरहर के उत्पादन में देश में मध्य प्रदेश का तीसरा स्थान है। मतलब देश में जैसे 28 राज्य हैं तो इसमें से मध्य प्रदेश जो है वो थर्ड नंबर पर स्थित है अरहर के उत्पादन में। अरहर का सर्वाधिक उत्पादन, उत्पादन जो है वो महाराष्ट्र राज्य करता है। इसके अलावा अरहर अनुसंधान केंद्र सीहोर जिले में स्थित है। देखिए कैसे याद करना है, अरहर का अनुसंधान केंद्र कहाँ है? सीहोर जिले में स्थित है। इसके अलावा प्रदेश का इसमें इसके उत्पादन में तीसरा स्थान है।
कहवा, मध्य प्रदेश में कहवा को ही कॉफी भी कहा जाता है। एक चीज याद रखना है, मध्य प्रदेश में कॉफी का एकमात्र उत्पादक जिला कुकरू ग्राम बैतूल जिले में स्थित है और बैतूल जिले के भैंसदेही में इस, अ, उसकी स्थापना की गई है, उद्योग की स्थापना की गई है। इस क्षेत्र में कॉफी उत्पादन को प्रारंभ करने का श्रेय ब्रिटिश नागरिक सेंट वोल्फोर्ड को दिया जाता है। मतलब एक ब्रिटिश नागरिक थे जो कि हैं सेंट वोल्फोर्ड, और इन्होंने ही बैतूल जिले के भैंसदेही नामक जगह पर कॉफी या फिर कहवा का उत्पादन प्रारंभ किया था। बात कर लेते हैं जूट की। जूट एक रेशेदार फसल है और मध्य प्रदेश में जूट आधारित उद्योग मंडला और डिंडौरी जिले में स्थित है, मतलब मध्य प्रदेश के दक्षिण वाले जिले में, दक्षिण पूर्वी जिलों में स्थित है। मेस्ता, मेस्ता एक रेशेदार फसल है और प्रदेश में मेस्ता का उत्पादन सतना, सीधी, रीवा और मंडला जिले में होता है। तिल, तिल एक खरीफ की फसल है। तिल का उत्पादन 20 से 25 डिग्री तापमान पर 50 से 100 सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्र में होता है। प्रमुख तिल उत्पादक जिलों की बात करते हैं तो छतरपुर, दमोह, सागर, जबलपुर और सिवनी प्रमुख तिल उत्पादक जिले हैं। उड़द, उड़द का वानस्पतिक नाम विग्ना मुंगो है। सर्वाधिक उड़द उत्पादन जिला टीकमगढ़ से किया जाता है और अन्य उड़द उत्पादक जिलों की जब बात करते हैं तो मंदसौर, नीमच और टीकमगढ़ अन्य उड़द उत्पादक जिले हैं। इस प्रकार से हमने मध्य प्रदेश में संपूर्ण कृषि और मृदा को संपन्न देख लिया है। इसमें हमने ये भी देखा है कि मध्य प्रदेश में कौन-कौन से जिले हैं जिनमें कौन-कौन से फसल का उत्पादन किया जाता है। इसके अलावा यदि कोई चीज़ बची होगी तो हम नेक्स्ट वीडियो में उस चीज़ को कवर कर लेंगे। Okay, thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपको कोई भी इस वीडियो में दिक्कत हुई हो तो उसके लिए सॉरी, बोर्ड थोड़ा सा दिक्कत कर रहा था। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स।